देश में चाटुकारिता का सीजन चलना है कि जो मोदी का चापूसी करेगा वो बड़े ओधे पे बैठ जाएगा किसानों के साथ आप खड़े हैं और यहाँ पर आज हम आए और हमने देखा कि कुछ बिरुजगार युवा भी यहाँ पर मौजूद है और कुछ SST GD Constable 2018 के आवेधन जिन्य स्टुडेंट्स यह दे वो भी मौजूद है युवाओ को लेकर और देश में बढ़ती बेरोजगारी को लेकर क्या कहेंगे देखिए यह सरकार ऐसी है कि तनाशा की सरकार हो गई है ना युवाओ की रोजगार की बात करती है ना ही महिलाओ की सुरक्षा की बात करती है ना ही किशानों की हित की बात करती है बलकि बोल देते हैं रेल नहीं बेच दूँगा खेल पेट्रोल बेच दूँगा भेल लाओ की सुरक्षा की बात कर रही है नहीं वाओ की रोजगार की बात कर रही है यह सरकार सतर साल में सबसे जादे अभी देश में बरोजगारी का आकड़ा देख लीजिए आज मैंने 2013 में बिहार अभी तक एक्षा कर लूँगा लेकिन साथ साथ साल हो गये अभी तब एक्षान के नीचे लगमक 111 दिन धर्मा कर रहा है लेकिन सरकार सुनने को तयार नहीं है बलकि सरकार चुनाओं में एकदम लिप्त हो चुकी बंगाल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जाते हैं और वहां कहते हैं कि रोजगार हम देंगे बीजो केती हैं मामता दीदी कहती है कि हम यहाँ पर जो गुंडे हैं जो बाहरी है उन्हें भगाएंगे गुंडे कौन है? भाज़बास से बड़ा कोई गुंडा है क्या इस देश में? मोधी से बड़ा इस देश में कोई गुंडा है क्या? तो ममता दीदी सही कहा रही है? लेकिन उसने मोदी का समर्तन में ट्वीट किया, किसानों को गाली दिया, उसको इंडियन टीम्स में IPL में खरीद लिया गया, देश में ये चल रहा है, किसान जो अपने हग और अधिकार के लड़ाई लड़ रहा है, तो उसको खालिस्तानी कहा जा रहा है, आपने देखा ना छोड़ दे, तो आपके और हमारे घर में चूला नहीं जरेगा, हम लोग भूके मर जाएंगे, किसान अपने बेटा को देश की रक्षा के लिए बोडर पर नहीं भेजे, तो हमारा देश गुलाम हो जाएगा, खेत में मर रहे हैं किसान, सीमा पर सहीद हो रहे हैं जवा उन्हें करने नहीं दे रही है, क्योंकि उन्हें भरती नहीं मिल रही है, 25 अरी को अगली भरती की तैयारी हो रही है। जिसके अंदर योगता है, एबलिबिटी है, कि मैं इस लाइक हूँ, लेकिन उनके पास पैसे नहीं है, तो उनको नोकरी नहीं हो रहा है। यही देश में चल रहा है। यानि पैसे से आप डिगरी भी खरी सकते हैं, नोकरी भी खरी सकते हैं। नहीं नहीं इस सरकार तो करी रही नो मेडम अब बताइए ना BCCI का चेयर मैन अमीज सागा बेटा बन जाता है लेकिन हमको बोल रहे हैं कि तुम पकोडे तलो मतलब देश में क्या ट्रेंड चला हुआ है कि मतलब योगता के अनुसार आपको नोकरी नहीं मिलेगी लेकिन चा चाह सबको समान चाहे मजदूर का बेटा हो चाहे परधान मंत्री का बेटा हो सबको समानता का दिकार मिलना चाहिए अब यह मेरे पर विश्वास कर रहा ना तो यह सब मंगरंत चीज है मैडम इस देश को देशवक्त नेता की जूड़ता है जो हमारे मानों नहीं है तिकैज साब जी इसको सब मोधी इसलिए कहने लगे है जी भी अटा दिया इनके नाम से मैडम अब मोधी जी कोई नहीं कहत मिल जाये लें पर अपन तो व दिली को भी इलाके रख दिया दिल्ली ही अुञे मेडम पूरा देश हिल गया आज जो भी बोलता है मैं सभी दुख्यों के मज़ूर निराश किसान निराश और गरीब निराश मेडम विपारी निराश जो की आए दिन बलातकर हो रहे हैं उनकी सुरक्षा की कोई गरंटी नहीं है तो अब एक बाद वता हो जब पूरा देश निराश हो गया तो हम केज़रीवाल मुख्य मंतृब महाई जो लाए है ऊसको अभी उसकी समस्य आली हो ही कैज़रीवाल केलेख सबस्क्राइब तो एसी स्तिती में यह देश किस दंदल में धस रहा है किस बेड़ी और गुलामी की जंजीरों में जकड़ रहा है इसका तो उपर वाला हैं मालिक है उपरी शक्ती ताकत आएगी जो देश वक्तों को पैदा करेगी राजीव गानी ने क्या किया सब क्याति मे और यह सब गुलामी के रक्षन हो गए और ऐसे इनोंने मूपे पट्ता बांदिया सरकार कर विरोध मातर सके रोडी कपड़ा मकान ना मांग सके और मेरी बास समलो गुलामी की और अग्रसर हो जाए जो नौ महिने क्यों इनोंने लोग डल गायता जनता नकारा हो जाए जो काम कर दो कारा हूई जो यार में बास अवी है कर दो कर गायता जनता मburn मुलामी के कि में थाए जु